नमस्कार दोस्तों आज हम आपके लिए बहुत ही जबर्दस वीडियो लेकर आए हैं चुपचाप अपने पर्स में रख दे एक खास चीज मन्चाही काड़ी बंगला पैसा सब होगा आपके पास जी हाँ दोस्तों सिर्फ एक चीज जो आपको अपने पर्स में रखनी है जिसके आपका पर्स हमेशा भी नोटों से भरा रहेगा शुरू करने से पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल पर हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबर्तस टोपिक जिनसे आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुख में जीवन तो दोस्तों अब मैं बात करूँगा चुपचाप अपने पर्ष में रख दे एक खास चीज मन्चाही काडी बंगला पैसा सब होगा आपके पास गुरुवार के स्वामी ग्रह ब्रश्पति जी माने जाते हैं अर्थात गुरु ग्रह माने जाते हैं जिनने वैवब और धन्स संबंदी किसी भी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता अफितु वैं हमेशा ही दन्संप्रदा से परिपूर्ण रहता है आप भी अपने गुरु ग्रह को अनुकूल बनाकर गुरु ग्रह को मजबूत बनाकर अपने पर्ष को हमेशा नोटों से भरा रख सकते है इसके लिए आपको सर्फ एक चीज अपने पर्ष में रखनी है जी हां दोस्तों चलिए जानते हैं क्या है वो एक चीज वो एक चीज है दोस्तों केसर या हल्दी जी हां दोस्तों केसर या हल्दी का एक टुकड़ा आप अपने पर्ष में रखें दूसरा है दोस्तों पीप इसके अलावा आप चांदी का वैसिक्का जिस पर देवी लक्ष्मी की प्रतिमा अंकित हो वह भी आप अपने पर्स में रख सकते हैं किन्तु इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि उसमें देवी माता अपने खड़े हुए सवरूप में ना हो वे अपने बैठे हुए सव रूप में विराजमान हो इसके साथ साथ दोस्तों आप किसी तामवे की पट्टी पर कुबेव और श्रीयंत्र अंकित करवाकर अपने पर्स में रख लें ऐसा करने से आपका पर्स कभी भी खाली नहीं होगा आप यथा संबब अपने अनुसा कोई भी इन में से उपाए कर सकते हैं कोई भी एक चीज अपने पर्स में रख सकते हैं जैसे आपका पर्स सदा ही नोटों से भरा रहेगा इसके अलावा दोस्तों गुरू ग्रह को मजबूत करने के लिए पुकराज विशेश रूप से जाना जाता है यदि आप पुकराज धारन करते हैं तो आपको वि राईए और उसको धारन करें जिससे आपको अत्यन तलाव हुगा तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो जिसमें हमने आपको बताया गुरुवार को पर्स में रख ед सिर्स एक चीज जिससे आपका पर्स सदा ही नोटों से भरा रहेगा तो दोस्तों योधि आपको मली ये वी आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुख में जीवन आज के लिए सरफ इतना ही दोस्तों कल फिर आपसे मुलाकात होगी धन्यवाद